नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं आप सब आई होक च्छे होंगे, बहुत अच्छे होंगे और दोस्तों आज मैं लेकर आई हूं बहुत ही कमाल का यूसफुल टिप्स जो टिप्स देख कर आप लोगों का डेली लाइप का काम तो असान होगा ही साथ में पैसों की बचत होगी तो दोस्तों चलिए नादेरी करदेगे वीडियो को सुरू करते हैं उससे पहले दोस्तों हमारे चैनल पे पहली वरा है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजेगा और हाँ दोस्तों वीडियो जरा सभी यूश्फूल लगे तो अपने दोस्तों इस सेर कर दिजगा, तो चली वीडियो को सुरु करते हैं, फरस्ट टीप है दोस्तों देखे且 यहाँ पे हम लिये हैं कुछ डूप में यह की कुछ है हमिस कमाई हुआ चीप weakened और यहाँ पिर हम हारपीक यहां की हर दिए ले लिए हम आटे में हम मिलाएंगे मिलाने के बाद इसको हम अपने जिसा कि दवाई बेगरा लाते हैं चुहे मरने वाले तो पैसा खर्चा ही होता दोस्तों तो क्यों ना हम घर पर ही कोई सेलुसें बनाएं और बचत करें हार्पिक मिला के आठे को घूथ ले रहें अच्छा से थोड़ा से मिला दे रहे हैं जो चुहा खा पाएं चुहा इतना मेरे घर में आतंक मचाया हुआ है कि क्या ही बताएं आप लोगों से यह मिला लिया है मिलाने के बाद इसमें हम एक आते हैं वहाँ वहाँ रख देंगे क्योंकि कपड़े अधिकतर काट रहे हैं दोस्तों बच्चे के भूख वेगरा काट दे रहे हैं तो यह आज माया हुआ टिप से आप लोग भी यूज कीजिए काफी जो मदद मिलेगी पैसे की भी बच्चत होगी तो चेले देख रहते है published in a भी गले में हमारा जो दर्द हो जाता है इस तरीके से पानी को काट कर पीजिएगा माना जाता है दादी नानी कहती थी कि इस तरीके से पानी को काट के पीने से काफी रहत मिलती हैं और 3 लगातार पीजिए खाली पेट सबसे पहले पानी को काट लीजिए और पी लीजिए तो दोस्तों देखिएगा कि मेडिशन खाने के जरूरत नहीं पड़ेगी काफी राहत मिलेगी तो दोस्तों यह बहुत ही यूजफुल टिप से आप लोग ज़रूर यूज कीजिएगा तो इसे हम यूज करने वाले हैं कान के दर्द में दोस्तों हाँ दोस्तों सही सुना आप लोगों ने कान के दर्द में इसे हम यूज करने वाले है तो सबसे पहले इसका छिलका उतार लेंगे और छिलका उतारने के बाद इसे हम पत्रे-पत्रे स्लाइस में कट लगाएंगे त तो इसे हम सेखने वाले है इस प्याज के सलाइस से अपने कान को अपने कान में दर्द होता है इस टिप्स को फोलो कीजिएगा तो काफी रहत मिलेगी यह भी हमारी दादी-नानी का ही जुगार है क्योंकि पहले कि ना दादिया और नानियां बहुत कुछ जानती थी जुगार तो आई हो कि दोस्तो टिप्स पसंद आया हो पसंद आया हो तो चले देख लेते हैं नेक्स टिप तो नेक्स टिप हमारा है इस तरीके का तेल का बोटल को लेकर तो इसे भी हम एक सेलूशन बनाने वाले हैं जो क्या है ना कि हम ट्वाइलेट में यूज करने वाले हैं तो इस solution को हम बना के यूज करने वाले हैं ट्वाइलेट में दोस्तों तो ट्वाइलेट हमारा क्या है ना कि जल्दी जल्दी बार-बार गंदा हो जाता है बार-बार हमें साफ करना पड़ता है और क्या है कि बैड स्मेल बहुत आता है तो इस तरीके से solution बना कर तयार किजिए बातरों के तरफ जाने के बाद देखें यहाँ पर क्या है कि इन एंगल्जीश ट्वायले होता है तो मेरे अंहीं ट्वायलेट त्वायलेट है इंगल्स ट्वायलेट है तो मीरे पर tweet है तो नहीं एंगल्स CPR नहीं है तो उसके अ' टान दीज्य शहिक डेज्यट सब्सक्राइब करने के साथ लगा हो तो लाइक कीजेगा लाइक करने के साथ दोस्तों सब्सक्राइब करके सपोर्ट कीजेगा ताकि मैं इसी तरीके से आपके लिए नियु नियु टीप्स और नियु नियु है को अलग वीडियो आप लोगों के बीच लाती रहे हूं और फ्लीज आप लोग सपोर्ट करते रहे तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाए बाए